4, 3, 2, 1 Ladies and Gentlemen, आपका होस्ट रोहन, SpaceX successfully catch Super Heavy Booster Rocket SpaceX ने Space Exploration के ख्षेत्र में एक achievement हासिल की है जहां उसने Super Heavy Booster Rocket को Mid-Air में सफलता पूर्वक पकड़ लिया है जो Starship अंतरिक्ष यान की पांचवी परीक्षन उडान के बाद हुआ यह achievement आज SpaceX Star Wars सुविधा में हासिल की गई जो कंपनी के लक्ष की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है यह mission जिसे Flight 5 नाम दिया गया था शाम 5 बचकर 54 मिनट बजे IST पर लॉंच पैड से उडान भरा उडान के लगभग ढ़ाई मिनट बाद सुपर हैवी बूस्टर ने योजना के अनुसार Starship उपरी चरण से अलग हो गया जबकि Starship अपनी यात्रा को इंडियन ओसियन में एक नियंत्रित स्प्लैश डाउन की ओर जारी रखे हुए था सभी की निगाहें लोटते हुए बूस्टर पर टिकी हुई थी मेचा जिला नामक विशाल स्ट्रक्चर को रोबोटिक आर्म्स जिन्हें प्यार से Chopsticks कहा जाता है सुपर हैवी बूस्टर को रोबोटिक आर्म्स से कैच किया लॉंच के 6 मिनट और 37 सेकंड के बाद इतिहास रच दिया जब Chopstick आर्म्स ने सफलता पूरवक सुपर हैवी बूस्टर को पकड़ लिया और इंजन बंध होते ही उसे थाम लिया इस कैप्चर का स्वागत स्पेस एक्स कर्मचारियों और दुनिया भर के अंतरिक्ष उत्साही लोगों द्वारा जोरदार तालियों के साथ किया गया जिन्होंने लाइव स्ट्रीम देखा हाला कि मुख्य ध्यान बूस्टर कैच पर था स्टार्शिप उपरी चरन ने भी शांदार प्रदर्शन किया अपने नियोजित प्रक्षेप वक्र को पूरा किया और फिर इंडियन ओसियन में स्प्लैश डाउन किया यह दोहरी सफलता स्पेस एक्स के महत्वा कांक्षी स्टार्शिप प्रोग्राम जिसका उद्देश स्पेस ट्रांस्पोर्टेशन में क्रामती लाना है नासा के अधिकारियों जिन्होंने परीक्षन उडान की बारिकी से निगरानी की ने भविश्य के चंद्रमिशनों के लिए इसके नहितार्थों पर उत्साह व्यक्त किया अंतरिक्ष एजनसी ने स्पेस एक्स को अपने आर्टेमिस प्रोग्राम के लिए स्टार्शिप का एक संसकरन विक्सित करने को कहा है जिसका उद्देश मनुश्यों को चंद्रमा पर वापस लाना है I don't know about you, but we're music or stuff out there For more videos related to science, technology and nai information, subscribe this channel. Also, like videos and share.